Hey guys, welcome to my channel. तो आज हम Nobel Prize के बारे में बात करने वाले हैं और इसकी शुरुआत जो है 1901 में हुई थी और ये अल्फ्रेड नोबेल के याद में इस पुरस्कार को दिया जाता है, जिन जिनका जन्म जो है 21 अक्टूबर 1833 को स्वीडन में हुआ था। और अल्फ्रेड नोबेल नोबेल ने एक खोज की थी और इन्होंने खोज किया था डायनामाइट का। और जो Nobel Prize है इनमें ये छः कुल छः फील्ड में दिया जाता है और केवल शांति का जो Nobel Prize है उसको नॉर्वे में दिया जाता है, बाकी सारे प्राइज़ को स्वीडन में दिया जाता है। यानी शांति के Nobel Prize को छोड़कर बाकी सारे प्राइज़ को स्वीडन में दिया जाता है और शांति का नॉर्वे में दिया जाता है। तो इस बार कुल जो 2021 के जो Nobel Prize मिले हैं उनको आज हम इस वीडियो में जानेंगे। तो पहला इसमें देखते हैं फिजिक्स के क्षेत्र में। फिजिक्स के क्षेत्र में नोबेल मिला है तीन लोगों को और इनमें है शियुकुरो मानाबे, जो कि ये जापान में पैदा हुए थे पर ये यूएस इन्होंने ये चले गए थे पढ़ाई लिखाई करने, तो या वहाँ की भी इनकी नागरिकता थी, तो ये यूएस के ही एक तरह से साइंटिस्ट माने जाएंगे। तो ये हैं शिकुरो मानाबे। दूसरे साइंटिस्ट हैं क्लोस हेसलमैन, जो जर्मनी के हैं, और तीसरे हैं जॉर्जियो पारिशी, ये इटली के हैं। तो ये तीन साइंटिस्ट हैं, इन्हें फिजिक्स में Nobel Prize 2021 का दिया गया है। और खोज इन्होंने की, इन तीनों लोगों ने खोज की है जलवायु परिवर्तन को लेकर, बहुत ही बढ़िया रिसर्च किया इन्होंने। तो इन इस क्षेत्र के लिए इन, इन तीनों लोगों को जो है फिजिक्स का Nobel Prize दिया गया। दूसरा आता है केमिस्ट्री का। केमिस्ट्री में दो लोगों को Nobel Prize मिला है। पहले हैं बेंजामिन लिस्ट, जो जर्मनी के हैं, और दूसरे हैं डेविड मैकमिलन, ये यूके के हैं। इन लोगों ने खोज ये की कि मतलब मॉलिक्यूल्स का निर्माण जो है किस तरह से किया जाता है, इसकी खोज के लिए जो है इन दोनों लोगों को केमिस्ट्री का Nobel Prize मिला है। अब बात करते हैं मेडिसिन का Nobel Prize. तो मेडिसिन का Nobel Prize दो लोगों को मिला है। पहले हैं डेविड जूलियस, जो यूएसए के हैं, और दूसरे हैं आर्डेम पटापोशियन, ये लेबनान लेबनान के बॉर्न यूएसए साइंटिस्ट हैं। इन्होंने संवेदी अंग जो हमारे ज्ञानेंद्रियाँ होती हैं ये किस तरीके से काम करती हैं, इस चीज़ की खोज के लिए इन दोनों लोगों को जो है मेडिसिन के क्षेत्र में, जिसे फिजियोलॉजी भी कहते हैं, नोबल दिया गया है।
अब बात करते हैं लिटरेचर की। लिटरेचर में अब्दुल रज़ाक गुरना को दिया गया है, जो तंजानिया के बॉर्न रिफ्यूजी हैं, जो यूके चले गए थे, तो इनको जो है लिटरेचर का लिटरेचर का Nobel prize मिला है। अब बात करते हैं पीस प्राइज़ का। तो पीस प्राइज़ जो है दो लोगों को मिला है। एक है मारिया रेशा जो फिलीपींस की हैं और दूसरे हैं दमित्री मुरातोव, ये रूस के पत्रकार हैं। तो इन दोनों लोगों को जो है पत्रकारिता के क्षेत्र में बहुत ही बेहतरीन काम करने के लिए पीस प्राइज़ दिया गया है। और मारिया रेशा इस बार एकमात्र महिला हैं जिन्हें Nobel prize मिला है। और इकोनॉमिक्स में क्षेत्र, अब देखते हैं इकोनॉमिक्स का, तो इस बार इकोनॉमिक्स में भी तीन लोगों को नोबल मिला है। पहले हैं डेविड कार्ड, ये कनाडा बॉर्न यूएस में रहने वाले साइंटिस्ट हैं। और दूसरे हैं जोशुआ एंग्रिस्ट, ये यूएसए के साइंटिस्ट हैं। और तीसरे हैं गीडो इम्बेंस, ये भी नीदरलैंड बॉर्न यूएसए के साइंटिस्ट हैं। तो इस बार के ये सारे साइंटिस्ट थे जिन्हें जो है Nobel prize मिला है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.